संत बचन शीतल सुधा करत ताप त्रय नाश। युग निरूपण। कल युग सम नहीं आन युग संत धरे अवतार। जीव शरण होय संत के भव जल उतरे पार।
युगों की उत्पत्ति। चार युग सृष्टि रचना में स्वतः उत्पन्न हुए हैं। जैसे इस पृथ्वी की रचना में तीन ऋतुएँ स्वतः उत्पन्न होती हैं, ऋतुओं को किसी ने बनाया नहीं है। इसी तरह चार युग सृष्टि रचना में स्वतः उत्पन्न हुए हैं। यहाँ के युगों के नाम सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग और ब्रह्मांड के चार युगों के नाम शास्त्रों में कमोद, कंकवत, दीर्घमाल और बलभद्र कहे गए हैं। ब्रह्मा जी ने और ऋषियों ने काल गणना के लिए युगों का निर्धारण नहीं किया है। इन युगों पर यानी युगों के अनुसार ही परमार्थी साधन, जीवों का परमार्थ कमाने का अधिकार और इष्ट निर्भर करता है। चैतन्य धारा के दो प्रकार के प्रवाह हैं जिनसे यहाँ की यह सब रचना हुई है। एक प्रवाह तो साधारण तौर पर हर वक्त एक समान जारी रहता है, उससे ब्रह्मांडों की सृष्टि रचना का काम चलता रहता है। दूसरा प्रवाह जो समय समय पर छोड़ा जाता है वह हर समय एक समान नहीं रहता, कभी कम और कभी ज़्यादा यह प्रवाह रहता है। चैतन्य धार के इस विशेष प्रवाह के आमद और सिमटाव में युगों की उत्पत्ति हुई है। युगों की उत्पत्ति जीवों को परमार्थ का अधिकार देने के लिए की गई है।
युगानुसार परमार्थी साधन और परमार्थ कमाने का अधिकार सतयुग से कलयुग की तरफ उत्तरोत्तर बढ़ता गया है। जैसा कि कहा गया, सनातन धर्म में चार युगों का वर्णन किया गया है। संतों, महात्माओं, ज्ञानियों, ऋषि मुनियों, जोगेश्वरों ने सबने इनका वर्णन किया है। इनका उद्देश्य और उपयोग समय गणना नहीं है। ये सृष्टि रचना में स्वतः उत्पन्न होते हैं। बंद कर दे। बंद।